आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which one of the following is not an IUD? पूछा गया कि इन चारों में से कौन सा IUD नहीं है। और IUD का मतलब क्या होता है, तो इसको हम लोग इंट्रा यूटेराइन डिवाइस के नाम से जानते हैं। और यू इंट्रा यूटेराइन डिवाइस जो है ये यूटेरस में लगाया जाता है और इसका मेन मोटिव होता है टू प्रिवेंट प्रेगनेंसीज। और इसी हिसाब से देखते हैं कि कौन सा यहाँ पे IUD नहीं है। तो फर्स्ट है जो कि यहाँ पे वॉल्स है। वॉल्स का बात करें तो ये बेसिकली एक कवरिंग प्रोवाइड करता है और इसको फीमेल कॉन्डम हिसाब से जाना जाता है। और ये जो फीमेल कॉन्डम होता है ये बेसिकली IUD नहीं होता है, इंस्टेड ये सर्विक्स में लगाया जाता है जिससे कि ब्लॉक किया जा सके जो भी यहाँ पे स्पर्म एंट्री होता है। और इसी हिसाब से हम कह सकते हैं कि फर्स्ट ऑप्शन जो है वही यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। वही नेक्स्ट है जो कि कॉपर टी बोला गया है और कॉपर टी एक IUD है जो कि टी शेप का होता है, जहाँ से कॉपर आयंस रिलीज होते हैं और स्पर्म का एंट्री ब्लॉक ब्लॉक कर देते हैं। मल्टी लोड 375 का बात करें तो मल्टी लोड 375 जो है ये बेसिकली प्लास्टिक का बना हुआ होता है और ये भी IUD होता है जो कि हॉर्मोन्स को रेगुलेट करते रहते हैं। वहीं प्रोजेस्टार्ट का अगर बात करें तो प्रोजेस्टार्ट जो होता है ये कॉम्बाइंड पिल होता है या फिर हम कह सकते हैं कि कॉम्बाइंड मेथड होता है, जो कि क्या होता है कि एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन दोनों ही आ, को कंट्रोल करता है जिससे कि प्रेगनेंसी जो है वो ना हो सके। और ये भी एक इंट्रा यूटेराइन डिवाइस ही होता है। तो इसीलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन जो है वो हो जाएगा वॉल्ट्स और उसी को हम यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।